Hello friends, welcome to only GS. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित टॉप 25 प्रश्न, और ये सभी प्रश्न हर एक एग्जाम में बार बार पूछे जाते रहते हैं, तो आप इन सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है यहाँ पर, किस अर्थशास्त्री को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है? तो किस अर्थशास्त्री को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है? तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी, एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो हमारा आंसर बी होगा, स्वीडन का सेंट्रल बैंक, इसके द्वारा स्थापित किया गया था अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार। नेक्स्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? तो भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है? पूंजीवादी, साम्यवादी, स्वतंत्र या मिश्रित? तो हमारे भारत देश की जो अर्थव्यवस्था है वो डी होगा हमारा आंसर, मिश्रित अर्थव्यवस्था है। यहाँ पर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है और साम्यवादी दोनों। नेक्स्ट है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अभिप्राय है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था का अभिप्राय क्या होगा? सहकारी और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। तो आंसर हमारा बी हो जाएगा। मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या मतलब होगा कि यहाँ पर सरकारी संस्थाएं भी होंगी और निजी क्षेत्र भी होगा और सरकारी क्षेत्र भी होगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें यहाँ पर क्लोज्ड economy किसे कहते हैं? यहाँ पर बंद अर्थव्यवस्था होगा, आगे लिखा नहीं है, यहाँ पर होगा बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें क्या होता है? तो इसमें हमारा आंसर क्या हो जाएगा 5 में, बंद अर्थव्यवस्था क्या होती है? तो आंसर डी होगा। जब बंद अर्थव्यवस्था होती है तो उसमें ना तो निर्यात किया जाता है और ना ही आयात किया जाता है, तो हमारा आंसर डी हो जाएगा। और यहाँ पर बंद है तो आप ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, यानी कि ग्लोबलाइजेशन का क्या मतलब होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा क्या होगा इसमें, तो अर्थ इसका मतलब होगा कि घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण। आंसर हमारा सी हो जाएगा। वैश्वीकरण का मतलब जैसे भारत में मतलब किसी भी देश का माल बेचा या खरीदा जा सकता है और भारत भी, ये भारत के बाहर भारत की कंपनियां अपना माल कहीं भी बेच सकती हैं और विदेशी कंपनियां भारत में आके अपना माल बेच सकती हैं, यानी कि वैश्वीकरण हो जाएगा, कोई रोक टोक नहीं होगी। नेक्स्ट है, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? तो राष्ट्रीय आय का आकलन सर्वप्रथम भारत में किसके द्वारा किया गया था? तो आंसर क्या होगा इसमें हमारा आंसर होगा ए, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी के द्वारा पहली बार भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किया गया था। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रीय आय की जो गणना होती है वह भारत में कौन करता है? तो यह करता है केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन। तो हमारा आंसर सी हो जाएगा।
नेक्स्ट है, दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन का सिद्धांत किस पुस्तक में वर्णन किया है? धन के पलायन का सिद्धांत किस पुस्तक में दादा भाई नौरोजी के द्वारा वर्णन किया गया है? तो इनकी पुस्तक का क्या नाम है? आंसर इसमें हमारा क्या होगा? तो इसमें आंसर हो जाएगा B, poverty and un British rule in India. Next है, मुद्रास्फीति से बाजार की वस्तु है। मुद्रास्फीति से बाजार की वस्तु है, इसमें मुद्रास्फीति से बाजार की वस्तु क्या हो जाती है यहाँ पर होगा। तो अगर मुद्रास्फीति आती है तो बाजार में क्या प्रभाव पड़ेगा ये पूछा गया है। तो बाजार में जब मुद्रास्फीति आती है तो चीजें महंगी हो जाती हैं वस्तुएं, तो आंसर भी हो जाएगा मुद्रास्फीति के कारण महंगाई आ जाती है। मुद्रास्फीति आपको पता होगा अगर आप economy से संबंधित हैं तो। मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? तो इसमें क्या होगा 11 नंबर का आंसर, मुद्रास्फीति का कारण क्या है? तो अगर मुद्रा की पूर्ति में प्रवाह हो जाएगा तो अगर किसी के पास ज़्यादा मात्रा में पैसे आ जाते हैं तो वह ज़्यादा से ज़्यादा खरीदारी करेगा। अगर मार्केट में वस्तुओं की उतनी संख्या नहीं है तो उसके दाम बढ़ जाते हैं और मुद्रास्फीति आ जाती है, यानी कि महंगाई। नेक्स्ट है, अवमूल्यन का क्या उद्देश्य है? तो अवमूल्यन का क्या उद्देश्य होता है? तो इसका मतलब होता है निर्यात को प्रोत्साहित करना। अवमूल्यन का उद्देश्य होता है निर्यात को प्रोत्साहित करना, यानी भारत अपने जो मूल्य होता है रुपए का, उस मूल्य को गिरा देता है तो निर्यात का प्रोत्साहन होता है। नेक्स्ट है, अवमूल्यन शब्द का अर्थ क्या है? तो अवमूल्यन शब्द का क्या अर्थ होता है? तो इसमें पूछा गया अवमूल्यन का क्या अर्थ होता है, तो आंसर क्या होगा इसमें हमारा ए, अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना होता है। नेक्स्ट है, कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? तो इसमें कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? तो आंसर डी हो जाएगा, reserve bank of India Bharat का आरबीआई केंद्रीय बैंक है। नेक्स्ट प्रश्न है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है, भारतीय करेंसी नोटों के पीछे भारत पर कितनी, भारतीय करेंसी नोटों के पीछे पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? भारतीय करेंसी नोटों के पीछे पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? तो इसमें हमारा आंसर डी हो जाएगा, टोटल 15 भाषाएं मुद्रित होती हैं। आपके पास अगर नोट है तो आप जरूर देखिएगा, उसमें 15 भाषाओं में लिखा गया होता है। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है। इसमें भारतीय रिजर्व बैंक क्या कार्य नहीं करता है? तो वह करेंसी नोटों को जारी करता है, मुद्रा की योजनाएं बनाता है, भारत के सभी बैंकों पर नियंत्रण स्थापित करता है, निर्यात कर्ताओं को ऋण देना, ये ऋण देने का काम निर्यातकर्ताओं को भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का नहीं है। तो आंसर क्या होगा इसमें हमारा, नहीं पूछा है तो डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब की गई थी? 18 नंबर क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा इसमें हमारा बी, 1955 में स्टेट बैंक एसबीआई की स्थापना की गई थी। भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका मुख्यालय भी मुंबई में ही स्थित है और आरबीआई और एसबीआई दोनों का मुख्यालय मुंबई में ही स्थित है।
नेक्स्ट है, भारतीय जीवन बीमा निगम LIC की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो LIC की स्थापना किस वर्ष की गई थी? आंसर हमारा सी हो जाएगा, 1956 में LIC की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, बुल एंड बियर शब्दावली का संबंध किससे है? तो बुल और बियर शब्दावली का संबंध स्टॉक मार्केट से है, आंसर ए होगा। नेक्स्ट है, भारत में शेयर बाजार की कार्यप्रणाली का विनिमय कौन करता है? तो यहाँ पर जो शेयर बाजार होता है उसका विनिमय यानी कि उस पर नियंत्रण कौन लगाता है, कंट्रोल कौन करता है? तो इसमें आंसर हमारा सी हो जाएगा, सेबी करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, 1969 में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो 1969 में टोटल 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। नेक्स्ट है, भारत में सिक्कों को जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? तो भारत में सिक्के किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो जो नोट होता है वो तो RBI जारी करता है, लेकिन जो सिक्के होते हैं वो वित्त मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। भारत में किस कृष्ण क्रांति किस क्षेत्र से संबंधित है? तो कृष्ण क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से? तो आंसर हमारा सी हो जाएगा, कृष्ण क्रांति का संबंध पेट्रोलियम से है। तो इस वीडियो में हमने टोटल 25 economy से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न देखे और ये सभी प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं, तो आप इसे ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहिए।